नमस्कार दोस्तों, The Learner point में आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों अपन पढ़ेंगे राजस्थान की फसलें। देखिए, दो पेजों के अंदर मैंने फसलों को समाहित किया है और भगवान ने चाहा तो इसी वीडियो से आपका प्रश्न है वो आ जाएगा तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती में। तो देखिए, राजस्थान में सर्वाधिक व्यर्थ व बंजर भूमि वाला जिला कौन सा है? तो जैसलमेर है सर्वाधिक व्यर्थ और बंजर भूमि वाला जिला जैसलमेर। राजस्थान में न्यूनतम व्यर्थ और बंजर भूमि वाला जिला पूछ ले तो हनुमानगढ़ है। सर्वाधिक चारागाह व गोचर भूमि वाला जिला कौन सा है? तो बाड़मेर है। न्यूनतम चारागाह व गोचर भूमि गंगानगर में है। कौन से जिले में सर्वाधिक व्यापारिक व खाद्यान्न फसलें बोई जाती है? तो वो बोई जाती है श्री गंगानगर में। कौन सा ऐसा जिला है जिसमें न्यूनतम खाद्यान्न व व्यापारिक फसलें बोई जाती है? तो डूंगरपुर और बांसवाड़ा के अंदर। फिर देखिए, सर्वाधिक परती भूमि वाला जिला कौन सा है? परती मतलब खाली भूमि वाला जिला कौन सा है? बंजर भूमि वाला जिला कौन सा है? तो बीकानेर है। न्यूनतम परती भूमि वाला जिला कौन सा है? तो प्रतापगढ़ है। सर्वाधिक लवणीय भूमि वाला जिला कौन सा है? तो पाली है। फिर देखिए, उत्पादन में प्रथम की बात करें तो फलों के उत्पादन में प्रथम नंबर पर कौन सा जिला है? तो श्री गंगानगर है। दालों के उत्पादन में पहला जिला कौन सा है? तो नागौर है। राजस्थान दलहन के उत्पादन में फर्स्ट है भारत के अंदर, ये ध्यान रखना। तिलहन उत्पादन में प्रथम है बीकानेर। तिलहन उत्पादन में कौन है? बीकानेर है। तिलहन उत्पादन में भी राजस्थान है वो प्रथम नंबर पर है। मसाला उत्पादन में प्रथम कौन सा जिला है? तो झालावाड़ है। अनाज या खाद्यान्न उत्पादन में प्रथम है अलवर। प्रश्न यहीं से आएगा, ऐसा ही आएगा। फिर देखिए, कृषि की बात करें तो कृषि है, उसमें एक कृषि आती है स्थानांतरित कृषि। जो फैक्ट है वो मैं लेकर आया हूँ सिर्फ यहाँ पर। जो स्थानांतरित कृषि है वो कौन सी होती है? वनों को काट कर या जलाकर की जाती है, उसे स्थानांतरित कृषि कहते हैं। ये आदिवासियों में सर्वाधिक प्रचलित होती है, जैसे वालरा, चिमाता, दजिया, ये तीन प्रकार की है। स्थानांतरित कृषि की यदि बात करें तो ये राजस्थान के दक्षिणी भाग में की जाती है। और सर्वाधिक स्थानांतरित कृषि किस जनजाति के द्वारा की जाती है, ऐसा प्रश्न पूछ ले तो भील जनजाति के द्वारा की जाती है। अब देखिए, स्थानांतरित कृषि के तीन प्रकार है, वालरा है, चिमाता है, दजिया है। ये दक्षिणी राजस्थान में की जाती है। वालरा ग्रासिया जनजाति करती है। चिमाता है वो भील जनजाति जब पहाड़ी क्षेत्र पर ये कृषि करती है तो उसे चिमाता बोलते हैं, और जब इसी कृषि को भील जनजाति मैदानी क्षेत्र में करती है तो इसे दजिया बोलते हैं।
एक दोस्तों यस गुरु ऐप की अमृत टेस्ट सीरीज यदि आपने अभी तक नहीं परचेज की है तो ये आप परचेज कर लीजिए। ये रामबाण औषधि है तृतीय श्रेणी शिक्षक भर्ती के लिए। इसके अंदर कुल 2700 प्रश्न है, जो छठी से लेकर 10 तक की राजस्थान अध्ययन की किताबें हैं, उन प्रश्नों से प्रश्न बनाए गए हैं। और इसके अंदर आप टेस्ट दे भी सकते हैं। ये चौहत्तर टेस्ट है, चौहत्तर रुपये की टेस्ट सीरीज है। और पीडीएफ भी निकलवा सकते हैं। पीडीएफ निकलवा करके आप इनको पढ़ सकते हैं और इनको आपने याद कर लिया तो प्रश्न यहाँ से बाहर नहीं जाएगा राजस्थान का इतिहास और कला संस्कृति का, क्योंकि इन्हीं किताबों से प्रश्न है वो आ रहे हैं। लगातार आपने फर्स्ट ग्रेड में भी देखे होंगे, पीछे की जितनी भर्तियाँ हैं उनमें भी यहीं से प्रश्न आ रहे हैं। Link मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप एक बार चेकआउट जरूर करना। नेक्स्ट देखिए इनका वर्गीकरण फसलों का। तो फसलें तीन प्रकार की होती है, खरीफ की फसल, रबी की फसल, जायद की फसल। खरीफ की फसल है इसे सियालू बोलते हैं, रबी की फसल है इसे उनालू बोलते हैं। खरीफ की फसल है इसे बोया जाता है जून जुलाई में, काटा जाता है सितंबर अक्टूबर में। रबी की फसल है इसे बोया जाता है अक्टूबर नवंबर में, काटा जाता है मार्च अप्रैल में। जायद की फसल है इसे मार्च अप्रैल में बोया जाता है और मई जून में ये मतलब सब्जियां वगैरह है तो तोड़ने लग जाते हैं। अब देखिए खरीफ की फसल की यदि बात करें तो इसके अंदर कौन कौन सी फसलें आती है। चावल आता है, ज्वार आती है, बाजरा आता है, मक्का आता है, कपास, गन्ना, मूंगफली, सोयाबीन, अरंडी, तिल, अरहर, उड़द, मूंग, मोठ, चंवला, ग्वार, चारा, ये सारी की सारी खरीफ की फसलें हैं। देखिए आप ग्रामीण क्षेत्र से बिलोंग करते हैं तो ये आपकी दिक्कत नहीं आएगी कि कौन सी फसल है वो खरीफ के टाइम बोई जाती है, जिसको अपन सावणी बोलते हैं अपनी भाषा में, कौन सी हाड़ी की फसल है यानी रबी की फसल है, तो दिक्कत नहीं आएगी। तो चावला, ज्वार, बाजरा, मक्का, कपास, गन्ना, मूंगफली, सोयाबीन, अरंडी, तिल, अरहर, उड़द, मूंग, मोठ, चंवला, गंवार और चारा, तो ये खरीफ की फसल है। रबी में गेहूं, जौ, चना, मसूर, मसूर दाल, मटर, अलसी, सरसों, तारामीरा, सूरजमुखी, ये सूरजमुखी ध्यान में रखना, राई, जीरा, मेथी, धनिया, सौंफ, इसबगोल, ये सारी की सारी रबी की फसल है। और जायद में तरबूज हो जाएगा, ककड़ी हो जाएगी, खरबूजा हो जाएगा, कंद हो जाएंगे, सब्जियां हो जाएगी, ये सारी की सारी जायद की फसलें हैं। अब देखिए तीन प्रकार की फसलों की मैं बात कर रहा हूं, एक तो खाद्यान्न फसलें, एक दलहनी फसलें, एक और तिलहनी फसलें। तो देखिए जो खाद्यान्न फसलें हैं उसमें सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाने वाली फसल है बाजरा। ध्यान रखना, सीधा प्रश्न आएगा, खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाने वाली फसल कौन सी है, तो बाजरा। खाद्यान्न फसलों में सर्वाधिक उत्पादित होने वाली फसल कौन सी है, तो गेहूं। तो सर्वाधिक उत्पादन होता है गेहूं का खाद्यान्न में, सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाती है बाजरा। दलहनी की यदि बात करें तो सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाती है मोठ और सर्वाधिक उत्पादन होता है चने का दलहन में। फिर देखिए तिलहन, सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाती है सरसों, सर्वाधिक उत्पादन होता है सरसों का।
फिर देखिए बाजरे की फसल की यदि बात करें तो बाजरा है ये सर्वाधिक बोया जाता है बाड़मेर में और उत्पादन होता है अलवर में। तो आपसे पूछ ले कि बाजरा सर्वाधिक क्षेत्रफल पर किस जिले में बोया जाता है तो बाड़मेर में। बाजरे का उत्पादन सर्वाधिक किस जिले में होता है तो अलवर में। गेहूं का उत्पादन और क्षेत्रफल की यदि बात करें तो हनुमानगढ़, हनुमानगढ़ में सर्वाधिक क्षेत्रफल पर गेहूं बोई जाती है और सर्वाधिक उत्पादन भी हनुमानगढ़ में होता है। मक्के का सर्वाधिक क्षेत्रफल यदि बात करें तो मक्का सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोया जाता है भीलवाड़ा में, उत्पादन होता है चित्तौड़गढ़ में। चावल है वह सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन की यदि बात करें तो बूंदी, तो चावल सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोया जाता है बूंदी में, उत्पादन भी बूंदी का होता है। और अपन भागकर क्या करेंगे, गंगानगर करेंगे। ध्यान रखना बूंदी है वर्तमान में बूंदी, चावल का सर्वाधिक क्षेत्रफल उत्पादन बूंदी। अब देखिए <clears throat> चावल की तीन किस्में हैं, उनसे भी प्रश्न आ जाता है। एक तो है अमन, एक है ओस, एक है बोरो। ये कब कब बोई जाती है तीनों की बात करें तो देखिए हम, हम मतलब खुश कब होते हैं, जब मानसून का टाइम होता है, यानी अमन चैन होता है, तो अमन है ये मानसून की है। और ओस कब पड़ती है, ओस पड़ती है सर्दियों में, यानी शीतकाल की किस्म है ओस। और हम बोर कब होते हैं, गर्मियों में बोर होते हैं, तो बोरो है ग्रीष्म की। ज्वार सर्वाधिक क्षेत्रफल और उत्पादन की यदि बात करें तो अजमेर है, अजमेर है ये ज्वार का क्षेत्रफल सर्वाधिक क्षेत्रफल पर बोई जाती है ज्वार, यहाँ पर उत्पादन भी अजमेर ही करता है। जौ की यदि बात करें क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में गंगानगर ही फर्स्ट है। मूंग क्षेत्रफल और उत्पादन में नागौर फर्स्ट है। मोठ है, इसके क्षेत्रफल सर्वाधिक क्षेत्रफल में मोठ बोया जाता है बीकानेर में और सर्वाधिक मोठ का उत्पादन करता है चूरू जिला। फिर देखिए चना है वो क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में बीकानेर फर्स्ट है। अरहर में क्षेत्रफल उत्पादन में बांसवाड़ा फर्स्ट है। सरसों के उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों में अलवर फर्स्ट है। मूंगफली के उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों में बीकानेर फर्स्ट है। तिल के उत्पादन और क्षेत्रफल में पाली फर्स्ट है। सोयाबीन का क्षेत्रफल सर्वाधिक है वो झालावाड़ और उत्पादन है वो कोटा। ये मैं ऊपर बता चुका आपको। तिलहन फसलों के उत्पादन में राजस्थान फर्स्ट, दलहन फसलों के उत्पादन में राजस्थान फर्स्ट। फिर देखिए वर्गीकरण भी बता चुका ऊपर मैं आपको। फिर देखिए तिल है ये पाली सर्वाधिक और मूंगफली है ये बीकानेर, क्षेत्रफल उत्पादन दोनों की बात हो रही है यहाँ। सोयाबीन है ये क्षेत्रफल सर्वाधिक झालावाड़, उत्पादन है वो कोटा करता है सोयाबीन का। तारमीरा है इसका क्षेत्रफल उत्पादन जयपुर।
अरंडी क्षेत्रफल उत्पादन दोनों में फर्स्ट है जालोर। अलसी के क्षेत्रफल उत्पादन में फर्स्ट है प्रतापगढ़। उड़द के क्षेत्रफल की दृष्टि से यदि बात करें तो बूंदी प्रथम है और उत्पादन में टोंक प्रथम है। गन्ने के उत्पादन में गंगानगर फर्स्ट है। गंवार क्षेत्रफल और उत्पादन दोनों में ही हनुमानगढ़ फर्स्ट है। कपास की क्षेत्रफल की यदि बात करें तो हनुमानगढ़ फर्स्ट है, उत्पादन में गंगानगर प्रथम है। तंबाकू की यदि बात करें तो जालोर है, ये फर्स्ट है उत्पादन में। इसबगोल के उत्पादन में प्रथम है बाड़मेर, ध्यान रखना इसबगोल के उत्पादन में बाड़मेर प्रथम है और राजस्थान अकेला है जो विश्व में सर्वाधिक इसबगोल का उत्पादन करता है, यानी 40% उत्पादन करता है। अफीम की खेती के अंदर ये चित्तौड़गढ़ फेमस है उत्पादन में। फिर देखिए जीरे उत्पादन में प्रथम, जीरे के उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों में प्रथम है जोधपुर। तो जीरा के उत्पादन और क्षेत्रफल दोनों के अंदर ही जोधपुर प्रथम है। फिर देखिए धनिए की यदि बात करें तो धनिया उत्पादन में प्रथम है झालावाड़। मेहंदी की यदि बात करें तो पाली फर्स्ट है और सोजत की मेहंदी प्रसिद्ध है। लाल मिर्ची के उत्पादन में सवाई माधोपुर प्रथम है और लाल मिर्च प्रसिद्ध है मथानिया जोधपुर की। तो ये दोस्तों फसलों वाला जो टॉपिक था वो मैंने आपको शॉर्ट एंड स्वीट करवाया है। बाकी आप डिटेल पढ़ना चाहें तो कितने डिटेल पढ़ सकते हैं, कृषि के जलवायु प्रदेश पढ़िए आप, जितने अनुसंधान केंद्र है वो तो अनुसंधान केंद्र में पढ़ ही लेंगे अपन, तो यहाँ अनुसंधान केंद्र साथ में पढ़ने की क्या ज़रूरत है, तो वो अलग से वहाँ अनुसंधान केंद्र है वो अनुसंधान केंद्र में हो जाएंगे। तो ये दोस्तों राजस्थान की प्रमुख फसलें थी। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करना। फिर कभी मिलते हैं एक shortvideo के साथ, तब तक जय हिंद जय भारत।